हेलो फ्रेंज वेल्कम टू आवर किरकेटाश गार्डन तो फ्रेंज मैं बहुत दिनों के बाद ये वेडियो बना रही हूं तो आप देख सकते हैं कि मैं अपने गमलंग को कलर कर दिया है आप देख सकते हैं ये गुलाब के फूल है और यहां पर मैं अपने गमलंग को मैं सजाने के लिए कोशिश की हूं तब देख सकते हैं इसमें देशी गुलाब भी है और इंगलिश गुलाब या इंगलिश रोश कह सकते हैं उसको भी मैंने लगाया है तो आप देख सकते हैं पत्तों पत्तों पत्ते कैसे दिख रहे हैं फ्रेंज क्यूंकि हमारे यहां सुबह कुहास थी तो मैंने सोचा कि ऐसे वेडियो में बनाती हूं क्यूंकि पत्ते कुहास के कारण अच्छान पत्ते कैसे दिख रहें आब देख सकते हैं तो इसको मैंने बहुत कि पीछे इसे में प्रोणिंग किया है और इसकी के आधियर सोयल को निकाल के मैं इसे के दू दिन धूप दिखाने के बाद इस में मैंने कॉम्पोस्ट डाल दिया है तो अब देख सकते हैं इसके पत्ते और इसके ग्रोथ कैसे दिख रहे हैं तो मैं तो फ्रेंड्स इतनी एक्सपेरियंस नहीं हूं गार्णिंग में बस सीख रही हूं इसमें तो कलियां अभी आ रहे हैं यह मिनेचर रोश हैं यह पौध है मैं उसे नहीं कह पाऊंगी क्योंकि मैं गुला फूलों को इतनी अच्छे से लगाने नहीं जानती हूं पर इस बार थोड़ी बहुत सीख रही हूं और कर रही हूं तो अब देख सकते हैं और इसकी फूल आएंगे तो मैं फिर शेरिंग करूंगी तो कलर के साथ मैं यह म यह कलर के गमले कलर कैसे हैं फ्रेंज और उसके साथ यह ताधे इग्रोथ आप खुद देखिए कि मैंने किस तरह से कोशिश की है शीख रही हूं और फूल कैसे आएंगे छोटे या बड़े यह मैं नहीं जानती पर हम फूल आएंगे तो मैं प्लोविंग शेरिंग करेंग तो इसको मैं एक रो में इस तरह से सजाने के लिए कोशिश की हूँ आप देख शक्ते हैं तो अप लोग उनको यह छोटी शी वेडियो कैसे लगी अच्छी लगी तो लाइक कीजिए शेर कीजिए और सब्सक्राइब कर दीजिएगा हमारी वेडियो चैनल हमारी यह प्रेंश